हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कक्षा चौथी वर्कशीट 2020-21 विषय पर्यावरण अध्ययन। चौथी के बच्चों को मैं पर्यावरण अध्ययन का यहाँ पर बताने वाली हूँ सभी प्रश्नों के उत्तर वर्कशीट के। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो कर लीजिए, क्योंकि आपको सभी प्रश्नों के यहाँ पर उत्तर मिलने वाले हैं। तो हम पहले स्टार्ट करते हैं पर्यावरण अध्ययन से और साथ ही साथ अपने फ्रेंड्सों के साथ भी शेयर कीजिए। तो देखिए आपकी वर्कशीट में खंड अ जो है ये मैं आपको बता रही हूँ। तो यहाँ पर खंड अ में सबसे पहले आपको एक चित्र दिख रहा होगा जिस पर ऊँट है, इस प्रकार से ऐसा चित्र दिख रहा है। तो ये आपको चित्र को ध्यान से देखना है क्या क्या दिख रहा है। तो इस जगह को पहचान कर नाम लिखना है आपको। तो कौन सी जगह है? ये रेगिस्तान है जहाँ पर आपको ऊँट दिख रहा है, पूरा सूखा सूखा है, पूरी रेती रेत है, सूर्य दिख रहा है और पक्षी दिख रहा है। तो यहाँ पर पूरा आपको इस प्रकार से दिख रहा है। तो दूसरा प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? पहले का हमने रेगिस्तान लिख लिया, दूसरे प्रश्न है यहाँ यात्रा करने के लिए रेगिस्तान का जहाज़ किसे कहते हैं? तो देखिए रेगिस्तान का जहाज़ किसे कहते हैं? यहाँ पर सबसे ज़्यादा ऊँट का प्रयोग होता है, बिना ऊँट के हम ज़्यादा परिवहन नहीं कर सकते। तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? ऊँट। अब बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। रेगिस्तान में पाए जाने वाले पेड़ पौधों के नाम लिखिए। तो सबसे ज़्यादा केक्टस या नागफनी पाया जाता है रेगिस्तान में, जो बिना पानी के उग जाता है, क्योंकि रेगिस्तान में पानी नहीं होता है। अब चौथा है खेजड़ी के पेड़ को किस किस काम आता है? यहाँ पर आप केक्टस, नागफनी और खेजड़ी का पेड़ भी लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर दोनों उगे जाते हैं। तो खेजड़ी का पेड़ भी लिख दीजिए, दोनों पेड़ पौधों के नाम। और खेजड़ी का पेड़ सबसे ज़्यादा यूज़ कहाँ होता है? फर्नीचर बनाने में इसका प्रयोग होता है। तो चौथे का उत्तर हो जाएगा द का, फर्नीचर बनाने में। आप क्वेश्चन नंबर दो की ओर बढ़ते हैं, अति लघु उत्तरीय प्रश्न है। आपको ये चित्र दिख रहा है, अपनी उत्तर पुस्तिका में ध्यान से देखिए। तो यहाँ पर आपको उनके नाम बॉक्स में लिखना है। बॉक्स दिए गए चार बॉक्स। तो पहले बॉक्स में क्या लिख देंगे? आग, क्योंकि आग की ओर यहाँ पर इशारा किया गया है। तीसरा है कान, कान की ओर यहाँ पर दिख गया है, चित्र हमें दिख रहा है। तो यहाँ पर क्या हो गया? तीसरा कान हो गया। चौथा हमें क्या दिख रहा है? नाक दिख रही है, नाक की ओर। और दूसरा पॉइंट हमें क्या दिख रहा है? होठ। तो होठ की ओर इशारा किया गया तो होठ लिख देंगे। तीसरा कान, चौथा नाक। इस प्रकार से चारों प्रश्न हमारे कंप्लीट हो जाएँगे। अब पूछा है अगला प्रश्न, कौन से संवेदी अंग से म्यूज़िक सुन पाते हैं उसका नाम बताओ। कौन सा संवेदी अंग है जो आपसे आपको सुनाई देता है? तो कौन होता है वो? वो होता है कान, जिसके द्वारा हम सुन सकते हैं। तो कान लिख देंगे आप, यहाँ पर हो जाएगा आपके पूरे अ और ब के प्रश्नों के उत्तर। अब बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक तीन। यहाँ पर आपको चित्र का अवलोकन करना है। तो देखिए आपको चित्र में क्या दिख रहा है? ठेले वाले के पास बहुत से इस प्रकार की सब्ज़ी और फल है। तो आपको पहला प्रश्न उस पर से दिया गया है, उक्त सब्ज़ी वाले के ठेले में दी हुई सामग्री को सारणी में वर्गीकृत कीजिए। पहली सारणी फल की दी है, दूसरी सब्ज़ी की। आपको कौन कौन से फल दिख रहे हैं? तो केले, अंगूर, संतरे, इतने फल हमें दिख गए ठेले वाले के पास में। सब्ज़ी कौन कौन सी? गोभी, प्याज और आलू, इतने लिख देंगे तो सारणी पूर्ण हो जाएगी। अब बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक चार की ओर। सारणी में दी हुई पौधों को, सारणी में दी हुई चीज़ों को आधा पानी भरे हुए कांच के गिलास में घोलकर देखिए और सही जगह पर टिक कीजिए। तो देखिए यहाँ पे आपको चार्ट दिया गया है। यहाँ पर मैं बताने वाली हूँ प्रश्न क्रमांक चार में आपको क्या करना है, आपको आधा पानी भरे हुए कांच का गिलास लेना है, उसमें क्या करना है, इन चीज़ों को डालना है। सबसे पहले क्या डालेंगे आप? चीनी डालेंगे। तो चीनी क्या पानी में घुल गई? तो बिल्कुल जैसे ही डाला आपने थोड़ी देर बाद पानी में पूरी घुल गई, क्योंकि हम चाय बनाते हैं तो उसमें भी डालते हैं तो पूरी घुल जाती है। तो यहाँ पर सही का निशान लगा दीजिए पानी में घुले के नीचे।
और पानी का रंग क्या हुआ? पानी का रंग नहीं बदला, बिल्कुल नहीं बदला, पानी जैसा था वैसा ही रहा, थोड़ा सा उसमें सफेदीपन आया, पर पानी का रंग दूसरे कलर में नहीं बदला, पानी सफेद ही है। अब बढ़ते हैं नींबू के रस की ओर तो यहाँ पर नींबू का रस क्या हमने जैसे ही डाला तो यहाँ पर भी पानी का रंग नहीं बदला, थोड़ा सा ही था, हल्का सा चेंज नहीं आया तो उतना ही हम पानी का रंग नहीं बदला। नींबू का रस घुल गया, बिल्कुल पानी में घुल गया, टिक कर दीजिए यहाँ पर। अब तीसरा हल्दी, पानी में घुली हाँ बिल्कुल पानी में जैसे हमने डाला, पानी में घुल गई, लेकिन उसका रंग अब बदल चुका है। कौन से रंग का हो चुका है? पीले रंग का हो चुका है। अब देखेंगे डाल के। तो अब बढ़ते हैं दाल की ओर तो दाल यहाँ पे क्या पानी में घुली? तो पानी में तो तो देखिए जैसे ही हमने दाल को डाला पानी में, वो नहीं घुली, क्योंकि दाल को उबालना पड़ेगा, तब वो घुलेगी पानी में। तो यहाँ पर हम क्या कर देंगे, पानी में नहीं घुली तो यहाँ पर टिक कर देंगे। तो इस प्रकार से क्या होगा, इसमें इसका क्या पानी का रंग बदला तो यहाँ पर पानी में नहीं घुली तो पानी का रंग भी नहीं बदला। तो यहाँ पर आप टिक लगा देंगे। अब बढ़ते तेल या सरसों तिल की ओर तो यहाँ पर सरसों का तेल क्या पानी में घुलता है? नहीं तो पानी में नहीं घुला में टिक कर लीजिए। और साथ ही साथ पानी का रंग नहीं बदला, क्योंकि पानी में घुला ही नहीं तो पानी का रंग कैसे बदलेगा? तो अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न क्रमांक पांच की ओर। यहाँ पर आपको क्या दिए, कुछ साधन के चित्र दिख रहे होंगे। तो प्रश्न क्रमांक पांच है आपका दीर्घोत्तरी प्रश्न, चित्र का अवलोकन करना है और उत्तर देना है। निम्न साधनों का नाम भी आपको लिखना है और इनका उपयोग कहाँ होता है साधने में लिखिए। तो अब मैं आपको बताने वाली हूँ क्या पहला चित्र आपको दिया गया है। यहाँ पर पहला चित्र आप देख रहे होंगे किसका है, एक बस का है, जो आपको कहाँ पर ले जाती है, आपको स्कूल छोड़ने का काम करती है। इसका उपयोग सड़क मार्ग में परिवहन में किया जाता है, मतलब सड़क के द्वारा हम इससे जाते हैं। दूसरा चित्र आपको ध्यान से देखिए क्या दिख रहा है, ट्रेन का। रेलवे स्टेशन पे हम जाते हैं तो हम ट्रेन में सफर करते हैं, तो इसका उपयोग किसके लिए, नाम लिख देंगे इसका ट्रेन। इसका उपयोग भी सड़क मार्ग में परिवहन में किया जाता है, मतलब हम इसका रेल पटरी द्वारा करते हैं, बाय सड़क हमें जाना है तो पटरी द्वारा इसका यूज किया जाता है, प्रयोग इसका किया जाता है। अब बढ़ते हवाई जहाज, यहाँ पर आपको चित्र दिख रहा है एरोप्लेन का, यानी कि हवाई जहाज नाम लिख देंगे इसका। तो इसका उपयोग कहाँ होता है, हम वायु मार्ग में, यानी हवा में उड़ता है ये, तो वायु मार्ग में परिवहन में हमें बाय एयर जाना होता है तो हम इसका यूज करते हैं। अगला चित्र आप ध्यान से देखिए, आपको क्या दिख रहा है, एक नाव का चित्र दिख रहा है। तो यहाँ पे आपको जो नाव का चित्र दिख रहा है इसका उपयोग कहाँ करते हैं, हम पानी में करते हैं, मतलब इसका उपयोग समुद्र तथा नदियों में परिवहन में किया जाता है। इस प्रकार से आप अपने प्रश्नों के उत्तर लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पूरे प्रश्नों के उत्तर पूर्ण होते हैं। तो आज मैंने आपको बताया कक्षा कक्षा चौथी पर्यावरण अध्ययन का पूरे विषय के मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, आपके जितने भी सब्जेक्ट थे पूरे प्रश्नों के उत्तर मैंने आपको बता दी। यदि आपको कोई प्रॉब्लम जा रही है, कोई प्रश्न के उत्तर नहीं मिल रहे तो कमेंट कीजिए, आपको सभी प्रश्नों के उत्तर मिल जाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए क्योंकि आपको सभी प्रश्नों के उत्तर मिलने वाले हैं, और साथ ही साथ अपने दोस्तों को भी बताइए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.